हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? तो आज है मंडे और मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट। आज मैं बना रही हूँ कद्दू की सब्ज़ी। तो ये लोकल ही कद्दू है, यहाँ खेत से हमने लाया था, किसी ने दिया था। तो बस ये थोड़ा पका हुआ कद्दू है, तो आज मैं इसे बना रही हूँ। तो दो तीन दिन से ये मेरे पास पड़ा था, इसका टाइम ही नहीं लग पा रहा था बनाने का। तो मैंने कहा चलिए इसे ब्रेकफास्ट में बनाऊंगी। तो इसके लिए मैंने जो इसे है छील कर धोकर अच्छे से काट लिया था, बड़े बड़े टुकड़ों में काटा है। और उसके बाद तेल ले लिया था, उसमें सूखी मिर्च डाल दी थी दो, और उसके बाद प्याज डाल दिया था। प्याज जब हल्का ब्राउन हुआ उसके बाद लहसुन डाल दी है और अब अच्छे से मिला लेंगे। और उसके बाद ये जो टमाटर है, डेढ़ टमाटर मैंने इसमें लिया है क्योंकि आधा मेरे पास बचा हुआ था। तो डेढ़ टमाटर को मैंने कद्दूकस करके इसमें डाला है, काट के नहीं डाला है। और उसके बाद नमक, हल्दी, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, ये सब डाल के अच्छे से मिला लूँगी। और जब तेल छोड़ देगा हमारा तड़का, उसके बाद हम इसमें डाल देंगे अपनी सब्जी। प्रेशर कुकर में मैं इसे बना रही हूँ, लौकी को भी मैं प्रेशर कुकर में ही बनाती हूँ। तो अगर आपके पास कद्दू जो है आ, हरा हो, थोड़ा कच्चा सा कद्दू हो, तो आप गुड़ भी डाल सकते हैं। ये मैंने आमचूर डाला है आधी छोटी चम्मच। तो ये जो कद्दू है पका हुआ था, पीला था, तो इसमें मैंने मीठा कुछ नहीं डाला है क्योंकि कद्दू मीठा ही रहता है। तो मैंने आमचूर डाल दिया है आधी चम्मच। तो उसके बाद ये कद्दू हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिला लेंगे। तो जो हमारा कद्दू है अगर कच्चा हो तो आप उसमें थोड़ा सा गुड़ या चीनी और आमचूर दोनों चीज़ें डाल सकते हैं, खट्टी मीठी सब्ज़ी बनती है। पर ये कद्दू मीठा ही होता है क्योंकि पका हुआ है, तो ये उतना फिर और चीनी डालेंगे तो अच्छा नहीं टेस्ट आएगा, बहुत मीठा हो जाएगा। तो इसीलिए मैंने इसमें आमचूर डाल दिया है और टमाटर थोड़ा बड़े बड़े साइज़ के टमाटर मेरे पास थे, डेढ़ टमाटर डाला है और अच्छे से मिलाया, थोड़ी देर भून लिया मसाले में कद्दू को। उसके बाद थोड़ा सा पानी डाला है, अगर ये मैंने डाला है, अगर आप नहीं चाहते तो ना डालें क्योंकि कद्दू से पानी निकलता है। तो बस एक सीटी के बाद मैंने चेक किया, आप देख सकते हैं इसमें पानी है। तो थोड़ा मैं मैश कर लूँगी थोड़े कद्दू को क्योंकि खड़ा खड़ा भी अच्छा नहीं लगता। उसके बाद थोड़ी देर गैस से ऐसे ही चला लूँगी, मतलब खुला पका लूँगी और उसके बाद बंद कर दिया है। तो ब्रेकफास्ट में बच्चों को मैंने दे दिया था, लंच में यही सब्ज़ी दी थी। उसके बाद झाड़ू वगैरह मैंने कर लिया था। तो उसके बाद अब ये मैं पोछा लगा रही हूँ क्योंकि बच्चों के पैर रहते हैं, खेल कर आते हैं, टाइल्स पे बहुत ज़्यादा गंदे होते हैं। आप दिन में दो बार मुझे पोछा यहाँ लगाना पड़ता है, स्पेशली यहाँ बाथरूम के साइड में और किचन के पास यहाँ बहुत ज़्यादा गंदी टाइल्स होती है, बहुत ही ज़्यादा। बच्चों को जितना मर्जी बच्चे बाहर जाएंगे फिर अंदर आएंगे पैर गीले करके, तो पैरों के निशान पड़ ही जाते हैं। और उसके बाद अब मैं आ गई हूँ रूम में।
तो ये जो बेडशीट है, ये मैंने कल ऐसे ही, क्योंकि आपको पता है कल हमने, मैंने बहुत सारे कपड़े धोए थे, सारे कपड़े धो दिए थे, ब्लैंकेट्स वगैरह। तो रात में इतना थक चुकी थी और थोड़ा बच्चों का भी होमवर्क था। उसके बाद मैंने ये बेडशीट को ऐसे ही डाल दिया था, अच्छे से बिछाया नहीं था क्योंकि बहुत ज़्यादा थकावट हो गई थी। तो मैंने कहा चलिए अब इसे अच्छे से बिछा देती हूँ, क्योंकि बेडशीट जो है मुझे बिल्कुल अच्छी, अच्छे से जब बिछी हो तभी अच्छी लगती है। मुझे सिलवटों वाली या ऐसे फैली हुई बेडशीट बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। तो मैंने कहा चलिए इसी को पहले कर लेती हूँ। तो अब ये यहाँ बेडशीट लगा दूँगी और उसके बाद बेड वगैरह, झाड़ू वगैरह तो मेरा लग ही चुका है, क्योंकि इसी कमरे में ज़्यादा टाइम लगता है झाड़ू में झाड़ू लगाते हुए। तो बेडशीट यहाँ लगा के मैं चली जाऊँगी अगले वाले रूम में। तो कुछ कपड़े जो मैंने कल धोए थे पहनने वाले जो थे बच्चों के कपड़े, तो जो पहले पहले धोए थे वो मशीन से ड्राई करके निकाल दिए थे। तो उन्हें तो मैंने फ़ोल्ड कर दिया था रात में बच्चों को पढ़ाते पढ़ाते खाना खाने के बाद। तो बाकी जो बेडशीट्स वगैरह थी, ब्लैंकेट्स वगैरह थे, वो आधे सूख चुके थे, आधे नहीं सूखे थे, क्योंकि ब्लैंकेट्स वगैरह जो है मैंने वो मशीन में नहीं धोए थे, तो वो मैंने वैसे ही टब में धोए थे। तो उसके बाद वो अभी नहीं सूखे हैं, बेडशीट वगैरह भी नहीं, मैट वगैरह जो है कुछ रह गए थे, तो जो कुछ रह गए हैं वो मैंने बेड पे रखे हैं। पतली वाली कंबल वगैरह सूख गई थी, तो इस बेड को भी मैं खाली कर दूँगी और इसे अच्छे से झाड़ कर इस पर भी मैं बेडशीट बिछा लूँगी, क्योंकि यहाँ पर सोते बहुत कम है। तो ये जो बेड है इस पे तो मैंने फिर बिछाई ही नहीं, मैंने कहा चलिए सुबह बिछाऊँगी। तो कपड़े भी आधे रह गए हैं, आधे बाहर डाले हैं अभी रेलिंग पे सूख रहे हैं, क्योंकि मौसम जो है काफ़ी फ़र्क हो गया है, थोड़ा ठंडा हो चुका है मौसम सुबह और शाम के टाइम में। तो बस बेडशीट मैंने बिछा दी है, पिलो कवर लगा रही हूँ और मैं हस्बैंड से बात कर रही हूँ। हस्बैंड अभी शॉप नहीं गए हैं, बच्चों को छोड़ने के बाद वो आ गए थे घर, क्योंकि आज बहुत बड़ा हादसा होते होते रह गया। मतलब मैं आपको बता नहीं सकती। अब ये वीडियो मैंने बना ली थी, मैंने कहा चलिए आप लोगों को भी बता देती हूँ। आज जो पतिदेव का एक्सीडेंट हुआ और पता नहीं कैसे वो बच गए, नहीं तो अगर उस एक्सीडेंट को देख रहे हैं और उसे मैं सुन रही हूँ, तो अगर वो ये गाड़ी के आगे जाते तो बहुत ही बुरी तरीके से ये डैमेज हो जाते और बेटी भी बच गई, पता नहीं कैसे क्या हुआ। तो बस ये फिर शॉप नहीं गए, इन्हें किसी ने गाड़ी में यहाँ छोड़ा और दवाई वगैरह लेकर अभी ग्यारह सवा ग्यारह हो रहे हैं तब हम ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, वो भी क्योंकि इन्हें दवाई लेनी थी, नहीं तो बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा था। और आज काम भी टेंशन में जल्दी जल्दी मेरा सारा हो गया है, कोई पता ही नहीं लगा काम का। तो अभी भी मैंने इन्हें ज़बरदस्ती खाने को दिया कि आप भी खा लो, और मैंने भी नहीं खाया है, इस वजह से ये खा रहे हैं। तो एक दो चपाती ही इन्होंने ली थी। तो उसके बाद अब मैं हो चुकी हूँ नहा के फ्री। तो अब ये कपड़े भी मैंने साथ में ही धो लिए हैं, क्योंकि फिर रख दूँगी तो फिर आज के भी रखूँगी, कल के भी, इस तरीके से बहुत सारे इकट्ठे हो जाते हैं। तो पानी की यहाँ फिर दिक्कत रहती है। मैंने कहा चलो पानी है तो नहा भी ली और अपने जो कपड़े थे वो भी धो लिए, हाथों हाथ तीन चार कपड़े जो थे और एक दीवान की बेडशीट थी तो ये भी मैंने धो ली थी क्योंकि इस पर कुछ गिर गया था मुझसे सुबह। वैसे तो ये धोई हुई थी पर मैंने कहा चलिए सर्फ से निकाल देती हूँ इसे, हाथों हाथ अगर हो जाए तो। जब टाइम लगता है, पानी होता है तो मैं हाथ से भी कपड़े धो लेती हूँ नहाने के बाद, जो कुछ बच्चों के रहते हैं। तो चलिए पहले मैं इनको अच्छे से डाल लेती हूँ और ये ब्लैंकेट जो हैं ये अभी भी नहीं सूखे हैं। हेलो एवरीवन, गुड आफ्टरनून। तो मैं हो चुकी हूँ फ्री काम से अपने और अब मैं जाऊँगी बेटी को लेने। एक पच्चीस हो रहे हैं, एक तीस पे मैं जाऊँगी, दस मिनट लग जाते हैं, एक चालीस पर उसकी छुट्टी होती है। और आज मैं बहुत ज़्यादा टेंशन में हूँ, पता नहीं इतना सारा काम मैंने टेंशन ही टेंशन में किया है अभी तक जो भी किया है, क्योंकि आज <clears throat> हस्बैंड और बेटी का एक्सीडेंट हो गया, हुआ ही, बट पता नहीं कैसे भगवान की हम पे कौन से जन्म का हमारा अच्छा था जो आज बच गए और थोड़ी सी ही चोट लगी, ज़्यादा नहीं लगी। पता नहीं कैसे स्कूल जा रहे थे सुबह हस्बैंड और बेटी और गाड़ी ने पीछे से आकर धक्का दे दिया, तो पता नहीं कैसे बेटी मेरी बच गई, वो साइड को हो गई और जिस हाथ से हस्बैंड ने उसे पकड़ा था उसी हाथ पे हस्बैंड के चोट आई है और हस्बैंड को धक्का लगा, वो दूर जाकर गिरे। टच वुड की बहुत ज़्यादा नहीं लगी और गाड़ी चलाने वाली भी मेरी बहुत अच्छी फ्रेंड थी, मैडम ही है उस स्कूल की। तो चलिए उसने भी जानबूझकर नहीं किया, पर अगर कुछ अनहोनी हो जाती, अगर कुछ ऐसा हो जाता तो पता नहीं आज क्या होता। तो शाम के बज रहे हैं साढ़े पाँच, पौने छः शायद हो रहे हैं, टाइम का मुझे एग्जैक्ट ध्यान नहीं है। तो आप सोच रहे होंगे आज किचन में दो दो कौन है। <laughs> तो ये मेरी सिस्टर है और एक मैं हूँ। मेरी सिस्टर बर्तन धो रही है और मैं बना रही हूँ कढ़ी, क्योंकि उसने कहा है वो कढ़ी खाएगी। जब भी वो आती है तो वो सिर्फ कढ़ी की ही फरमाइश करती है, क्योंकि कढ़ी उसकी फेवरेट है, तो उसे बहुत अच्छी लगती है और दूसरों के हाथ का खाना वैसे ही अच्छा लगता है। तो मैं बना रही हूँ यहाँ पर कढ़ी और वो बर्तन धो रही है। तो दिन में वो आ गई थी, आ, मतलब साढ़े तीन पौने चार के करीब वो पहुँची थी और उसके बाद हम लोग बातों में लग गए। तो चार बजे के करीब ही हमने लंच कह लो आप, चाहे टी टाइम कह लो, तो चाय के साथ ही हमने खाना खा लिया था थोड़ा थोड़ा, क्योंकि आज सुबह से मन इतना उदास था वो एक्सीडेंट की वजह से। तो फिर उसके बाद हम लोग बैठ गए थे, इसीलिए मैं वीडियो भी दिन में मैंने नहीं बनाई और उसके बाद थोड़ा बच्चों का होमवर्क देख लिया था। तो अभी हम जल्दी जल्दी खाना बना रहे हैं। तो इसने कहा दीदी मैं आपकी हेल्प कर देती हूँ, तो कढ़ी बनाने को मैं इसे कह रही थी, इसने मना कर दी कि मुझे खुद के हाथ का खाना खा के बोर हो जाते हैं, मैं बर्तन धो लेती हूँ। तो बस वही सब हम फटाफट हाथों हाथ काम कर रहे हैं ताकि हमें थोड़ी देर मिल जाए, हम बैठ लें, क्योंकि हमेशा ऐसा होता है जब भी ये आती है तो या मम्मी भी आते हैं, टाइम ही नहीं लग पाता बैठने का, बस इस तरह ही इधर उधर के कामों में हम लोग बिज़ी रह जाते हैं। तो कढ़ी की रेसिपी मेरे चैनल पे है। बेसन को मैं दही में घोल देती हूँ, उसी में सारे सूखे मसाले डालकर, प्याज, हींग, जीरा और धनिया सूखा डालकर, सूखी मिर्च डालकर तड़का दे देती हूँ। तो बस कढ़ी मैंने साथ ही साथ मैंने हरा धनिया भी काट लिया है, कढ़ी बना ली है और चावल भी मैं अब साथ साथ में छांट लूँगी। तो उसके बाद हम लोग थोड़ी देर बैठ जाएँगे बाहर, इसीलिए हम दोनों साथ साथ में काम कर रहे हैं। और मेरी सिस्टर जो है, कल हमें नानी के घर जाना है ट्यूसडे को, तो तभी मेरी सिस्टर आई है क्योंकि ट्यूसडे की रात को मामू वगैरह वापस आएँगे। तो वेडनेसडे की सुबह वहाँ पर शुद्धिकरण है, तो बस वहीं के लिए आज आ गई है क्योंकि कल छुट्टी है। तो इसके, इसका जो बेटा है उसको हस्बैंड देख लेंगे, जो मेरे जीजा जी है, तो इस वजह से ये आज ही आ गई है क्योंकि नेक्स्ट डे इसे थोड़ा शॉपिंग करनी है, मार्केट जाना है। कपड़े वगैरह जो है ये यहीं से लेती है, मम्मी भी यहीं से, शिमला से बहुत कम लेते हैं, तो कपड़ा यहाँ अच्छा मिलता है रामपुर में। तो बस सारा काम करने के बाद हम लोग बाहर बैठ गए हैं। आज बहुत अच्छी हवा चल रही है, मच्छर नहीं है, नहीं तो बाहर बिल्कुल नहीं बैठ सकते, मच्छर बहुत काटते हैं। तो यहाँ हम बैठे हैं और ये सासू माँ ने दी है दो घिया, तो बेटे के पास दी थी कि कोफ्ते बनाने को, बेटा कह रहा है मम्मा कोफ्ते बनाना, तो मैंने कहा चलो अंदर रख लो, वो कल सोचेंगे और उसके बाद हम लोग थोड़ी देर बैठ जाएंगे। बहुत अच्छा लगता है जब बहनें बहनें ऐसे इस तरीके से बैठती है, अपने सुख दुख एक दूसरे के साथ शेयर करती है, बहुत अच्छा लगता है, आप लोगों को भी लगता होगा। तो चलिए फिर इस वीडियो का कर देते हैं हम यहीं पर एंड। खाना हमने इसके काफ़ी लेट खाया था, नौ बजे के बाद ही हमने खाना खाया था। बच्चों को मैंने पहले दे दिया था और उसके बाद हम लोगों ने खाया था जब मेरे हस्बैंड आए थे, क्योंकि वो शॉप चले गए थे। पाँच बजे के बाद वो शॉप गए क्योंकि बोर हो रहे थे, तो उनकी दर्द भी थोड़ी ठीक थी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।